आज की इस वीडियो में six switch two fan regulator जो कि एक modular board है, इसकी वायरिंग हम किस प्रकार से करें, तो step by step आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश, स्वागत है आपका अपना YouTube channel electrical solution. आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो शुरू करते हैं ये वीडियो। तो यहाँ पे क्या है कि हम सिंगल जो अगर हम मेन सप्लाई का वायर इसमें कनेक्ट करते हैं तो बहुत ईजी तरीके से हम कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन हम क्या करेंगे, इसके अंदर तीन स्विच को रखेंगे मेन सप्लाई में और तीन को रखेंगे inverter सप्लाई के अंदर। तो यहाँ पे इसके अंदर टोटल छः स्विच लगे हैं और दो fan regulator. तो यहाँ पे तीन स्विच को हम inverter सप्लाई में और इधर के तीन स्विच को मेन सप्लाई के अंदर रखेंगे। तो यहाँ पे inverter और जो मेन सप्लाई है इसमें ज़्यादा कन्फ्यूज़न नहीं है, मतलब कि इतना वायरिंग इतना हार्ड भी नहीं है कि हम सोचें कि इसको हम वायरिंग नहीं कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे लूप वायर लगा रहा हूँ मैं, ये हमारी मेन सप्लाई के लिए। तो यहाँ पे एक पॉइंट को मैं यहाँ पे फिक्स कर दूंगा और बाकी दो को जब हम मेन इसके अंदर जो मेन सप्लाई का वायर कनेक्ट करूँगा तो उस टाइम पे हम इसको फिक्स कर देंगे। और देखिए ये जो इधर का जो वायर मैं कनेक्ट कर रहा हूँ इस साइड में करूँगा inverter के सप्लाई, यानी inverter का फेज़। तो यहाँ पे मैं इसको पहले ये लूप वायर लगा रहा हूँ, यानी कि तीन जो स्विच हैं तो इन तीनों को मैं यहाँ पे कॉमन जो वायर हमारा लगता है फेस का सभी के अंदर यहाँ पे पहुँचाना है। तो तीनों स्विच के अंदर जब लगने के बाद हम यहाँ पे इसका जो मेन सप्लाई इसमें लगाएंगे और inverter का वायर इसमें लगाएंगे हम। तो यहाँ पे इसे लगाने के लिए हमें ये fan regulator को बाहर निकालना होगा, तभी जाके हम इसको लगा पाएंगे। तो देखिए इसको निकालना ही बहुत ही ईजी है, यहाँ से इसके लॉक को दबाना है तो ये ईजिली बाहर निकल जाएगा और फिर उसको हम प्रेस करेंगे तो लग भी जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे ये जो स्विच है इसमें इस वायर को कनेक्ट कर लेंगे हम। यहाँ पे एक बात का ध्यान देना है कि जितने भी जो स्विच है हम अगर वायर कनेक्ट करते हैं तो इसमें किसी प्रकार का इसमें स्क्रू को लूज़ नहीं रखना है। अगर वहाँ पे स्क्रू लूज़ होगा, वायर लूज़ होगा तो उसमें स्पार्किंग होगी और स्पार्किंग होने की वजह से हमारा स्विच या बोर्ड में स्पार्क होके वो जलने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। जो आपने अक्सर देखा होगा कि अगर लूज़ होता है तो लाइट उसमें लूप लूप की समस्या बनी रहती है। तो देखिए हमने यहाँ पे जो लूप वायर है जो इसमें रखा है वो यहाँ पे लगा दिया है। अब हम लगाएंगे यहाँ पे देखिए ये है मेन सप्लाई का वायर। तो मैं टेस्टर में आपको ग्लो करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और यहाँ पे ये जो ब्लैक कलर का है ये है inverter का फेस वायर। तो यहाँ पे देखिए हालांकि इसमें जो कलर कोडिंग के हिसाब से इसमें या तो ब्लू कलर का या फिर येलो कलर का वायर इसमें यूज़ करना चाहिए था। मैं यहाँ पे लाइट ऑफ करके भी दिखा रहा हूँ, टेस्टर हमारा ग्लो कर रहा है। जब हम यहाँ पे सप्लाई चेक कर लेते हैं कि सप्लाई आ रही है तो उसके बाद हमें मेन जो एमसी बॉक्स है वहाँ से सभी एमसीबी को डाउन कर देना है। अगर inverter लगा है तो उसको भी बंद कर देना है। तो यहाँ पे मैं दो प्रकार की वायरिंग इसमें कर रहा हूँ, एक inverter की और एक मेन सप्लाई की। तो यह जो ब्लैक कलर का वायर है ये हमने पहले बताया था कि ये inverter का है। तो यहाँ पे एक जो तीन स्विच हैं यानी कि दो fan regulator और एक बल्ब का है, तो इसको हम रख रहे हैं यहाँ पे inverter के ऊपर। और जो रेड कलर का ये जो वायर है ये है मेन सप्लाई का। तो यहाँ पे बाकी के जो तीन स्विच हैं उनको हम रखेंगे इस मेन सप्लाई के ऊपर। यानी कि ये जो को बीच में आप देखेंगे तीन स्विच को हमने अलग लूप किया था और तीन स्विच को अलग लूप किया है। यहाँ पे जो लूप किया है उसके बीच वाले पॉइंट के ऊपर हमेशा वायर को कनेक्ट करना है। जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि दोनों में मैंने इसी प्रकार से किया है, जो बीच वाले पॉइंट के ऊपर। अब यहाँ पे ये जो रेड कलर का वायर है यहाँ पे ये बल्ब का पॉइंट मैं यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ। और ध्यान रहे कि मैं बार बार बोलता हूँ कि जितने भी जो स्क्रू हैं यहाँ पे इनको फिक्स करना है, अच्छे से इसको टाइट करना है, वायर को खींच के देख लेना है कि हमारा वायर यहाँ पे लूज तो नहीं है। तो यहाँ पे ये बल्ब का वायर कनेक्ट कर दूँ, आप देख रहे हैं कि हमारा बल्ब यहाँ पे ग्लो हो रहा है, मतलब स्विच के द्वारा भी ऑपरेट हो रहा है, ऑन ऑफ यहीं से होगा। हाँ ठीक। अब बाकी के जो fan regulator है इसके साथ हम यहाँ पे फ़ैन के दो वायर ये यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, जो ऊपर से आए हैं यहाँ से जाएगा फेज सप्लाई। तो यहाँ पे आप इन दोनों वायर को कनेक्ट करके फिर टेप भी लगा सकते हैं, या फिर अगर कनेक्टर हो तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे दोनों वायर को अच्छे से ट्विस्ट कर दूंगा। ट्विस्ट करने के बाद हम यहाँ पे टेप इसके ऊपर लगा देंगे ताकि किसी प्रकार का ये वायर यहाँ से बाहर की तरफ ना निकले। तो फाइनली यहाँ पे दोनों वायर को मैं अच्छे से ट्विस्ट कर लिया हूँ। अब मैं एक बार चला के देख लेता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए कि यहाँ पे ये फ़ैन के पॉइंट ही हैं। यहाँ पे देखिए इन दोनों स्विच को ऑन करना है और fan regulator को मैं यहाँ पे हाई में कर लिया हूँ। जैसे स्विच ऑन करूँगा तो fan regulator हमारा यहाँ पे ऑन हो जाएगा और फ़ैन भी हमारा चालू हो जाएगा। तो देखिए हमारा फ़ैन चालू हो रहा है। अब इसी प्रकार से दूसरा जो स्विच है उसको भी हम ऑन करके देखते हैं। तो ये देखिए दूसरा फ़ैन भी हमारा चालू हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखिए दो fan regulator और एक हमने बल्ब का जो पॉइंट है उसको यहाँ पे क्लियर किया। अब हम यहाँ पे मेन सप्लाई के साथ ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके साथ ये वायर यहाँ पे कनेक्ट करेंगे स्विच के अंदर। तो यहाँ पे जो स्क्रू है तो इसको लूज़ कर लिया हूँ ताकि ये वायर लगाने में मेरे को आसानी हो। तो देखिए यहाँ पे वायर लगाने से थोड़ा सा वायर उसमें एक्स्ट्रा निकल रहा था, तो इसको हम यहाँ पे वायर को बेंड कर देंगे थोड़ा सा और फिर इसको लगाएंगे ताकि ये मजबूती के साथ ये वायर यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। और फिर स्क्रू को मैं बार बार बोला हूँ कि स्क्रू को टाइट रखना है, क्योंकि हाल जो हम देखते हैं कि जो स्क्रू अगर लूज रहता है तो उसमें स्पार्क की समस्या बनी रहती है। तो यहाँ पे देखिए अब ये दो वायर को एक साथ ट्विस्ट करके मैं लगा रहा हूँ, यानी कि एक स्विच से दो पॉइंट ऑपरेट हो रहे हैं। तो यहाँ पे इसी प्रकार से हम यहाँ पे सभी कनेक्शन कंप्लीट कर लिए हैं और स्विच ऑन कर दिया हूँ। तो यहाँ पे आप ऊपर की तरफ देख पा रहे हैं कि सभी लाइट हमारी यहाँ पे ऑन है। और ये जो आप देख पा रहे हैं झूमर में दो बल्ब लगे हुए हैं, ये तीन कलर के अंदर बल्ब हैं, तो इसमें आप सेवन कलर के बल्ब भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जितना बार स्विच ऑफ करेंगे ऑन करने से अलग कलर में हमारा बल्ब यहाँ पे ग्लो हो रहा है, काफ़ी सुंदर लग रहा है। अगर आप सेवन कलर के अंदर बनाना चाहते हैं तो उसका वीडियो दे दूंगा तो डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप हमारे चैनल के ऊपर भी विजिट कर सकते हैं। यानी कि हम ए, ए, जो बल्ब है उसको सेवन कलर के बल्ब में कैसे कन्वर्ट करें, एक डोब आती है वो लगा के आसानी से कन्वर्ट हो जाता है। और यहाँ पे देखिए अब ये जो कनेक्शन हमारे कंप्लीट है, यहाँ पे टोटल क्या है कि आठ पॉइंट थे और इसको हमने छः स्विच के अंदर कनेक्ट किया है।
यानी कि जो दो वायर हैं, यानी दो स्विच के ऊपर हमने दो दो पॉइंट कनेक्ट किए हैं जिनका यूज़ नहीं है अभी, क्योंकि वहाँ पे कुछ भी लगा नहीं है। तो यहाँ पे इस प्रकार से हम ये मॉडुलर बोर्ड के अंदर छः स्विच दो fan regulator बड़ी आसानी से हम लगाए हैं, वो भी एक मेन सप्लाई के अंदर और एक है inverter सप्लाई, यानी तीन स्विच मेन में तीन inverter में। यहाँ पे अगर ये स्क्रू ना हो तो आप ब्लैक वाले स्क्रू भी लगा सकते हैं। तो फाइनली मैं यहाँ पे इस बोर्ड को यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ। तो ध्यान दें, जब ब्लैक वाले स्क्रू लगाते हैं तो उसमें दिक्कत आती है कि अगर ये जो वायर है अगर यहाँ पे बीच में आ जाएगा तो इसके वायर को चीरते हुए वो स्क्रू निकल जाता है, क्योंकि उसके आगे बहुत धारदार होता है स्क्रू, और यहाँ पे जो इस बोर्ड के साथ आते हैं वो ऐसा नहीं होते हैं। तो यहाँ पे देखिए बड़ी आसानी से बोर्ड के स्क्रू यहाँ पे लग रहे हैं। मैं यहाँ पे सभी स्क्रू को अच्छे से फिक्स कर दूंगा और फिर हम यहाँ पे आपको एक बार और दिखाते हैं कि किस प्रकार से ये लगता है देखने में। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, ऑल बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले हेल्पफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस वीडियो से संबंधित अगर आपको सवाल या सुझाव रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप किसी वीडियो से रिलेटेड कोई पॉइंट हो कि किसी एक टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि उसके ऊपर में हम डिटेल में वीडियो लेके आ सकें। तो फाइनली मैं यहाँ पे इसका जो ऊपर का फ्रेम है वो भी लगा दिया हूँ। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारे बोर्ड काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे ये काम कर रहा है। उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद।